नमस्कार, biz tak के इस वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूँ शुभम शंखधार और हर शाम की तरह आज भी हमारे साथ हैं India टुडे हिंदी के संपादक अंशुमान तिवारी जी। आज के इस वीडियो में चर्चा दो चीजों पर, दो चीजों पर इसलिए क्योंकि दोनों एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। हमने देखा कि बाजार में अर्थव्यवस्था के नजरिए से अगर देखें तो बहुत सारी नकारात्मक खबरें हैं। शेयर बाजार की चाल इससे जुड़ी नहीं है। हालाँकि आज हमने बाजार में तेज गिरावट देखी, सेंसेक्स 800 पॉइंट से ज्यादा टूट गया। कहीं ना कहीं कपल करने की कोशिश कर रहा है या नए रिस्ट्रिक्शंस आने के बाद कोविड के, ये आज बाजार की गिरावट का कारण बताया जा रहा है। नौकरी जाने की खबरें हैं, जीडीपी के गिरने की खबरें हैं, कंपनी के मार्जिन घटने की खबरें हैं, टैक्स कम होने की खबरें हैं, एडवांस टैक्स के नंबर कम आए हैं। इन तमाम नकारात्मक चीजों के बाद क्या कोई ऐसी चीज है, क्या ऐसी कोई राहत की किरण है जो सरकार का हौसला बांध रही है? आज चर्चा उसी पर। सर, मेरा पहला सवाल, सीधा सवाल यही है कि इन तमाम नकारात्मक चीजों के बावजूद क्या ऐसी चीज है या क्या ऐसी बात है जो हम ये मान सकते हैं कि अर्थव्यवस्था के नजरिए से या भारत के नजरिए से सकारात्मक है, जो अभी भी ढांढस बंधवा रही है सरकार का?
शुभम, ये दिलचस्प है क्योंकि ज़्यादातर लोग अभी जिन खबरों के बीच में हैं और ज़्यादातर जो सुर्खियाँ उन्हें सुनने को मिल रही हैं वो सारी सारी सुर्खियाँ ऐसी हैं जो आने वाले समय के लिए चिंता बढ़ाने वाली हैं और उनसे कोई आश्वस्ति नहीं होती कि हम जल्दी छह महीने, आठ महीने या साल भर में इस मंदी की परिस्थिति से निकल आएँगे। पर अर्थव्यवस्था बहुत दिलचस्प है। अर्थव्यवस्था और बाजार हमेशा अन्याय ही नहीं करता। कुछ ऐसी चीजें वो जरूर छोड़ देता है जो कहीं ना कहीं आपको मदद और सहारा देती हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए तो नहीं हमें कह सकते, पर सरकार जो इस पूरे तूफान के केंद्र में है, जो इस तूफान की आँख है, आई ऑफ स्टॉर्म है, क्योंकि चारों तरफ से उसे पॉलिसी इनिशिएटिव्स भी लेने हैं, अपने अपने रेवेन्यूज का भी हिसाब किताब रखना है, लोगों को मदद भी पहुंचा पहुंचानी है। उसके लिए दो बहुत महत्वपूर्ण ऐसी चीजें हैं जो उसके उसके लिए समय मदद कर, कर रही हैं। पहली चीज है कि तेल की कीमतें, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें टूटी हुई हैं, दबी हुई हैं, भारतीय बाजार में वो ऊंची हैं और ये जो अंतर है इस पर सरकार दबाकर टैक्स निचोड़ रही है। और ऐसी परिस्थिति में जबकि चारों तरफ टैक्स का कलेक्शन गिर रहा है, चाहे वो एडवांस टैक्स पेमेंट्स हो, चाहे वो इनडायरेक्ट टैक्स का कलेक्शन हो, जीएसटी का कलेक्शन हो, राज्यों का कलेक्शन हो, तो राज्यों को भी वैट का एक बड़ा हिस्सा इससे आ रहा है। भारत में जो भी तेल की डिमांड है, हालाँकि तेल की डिमांड या petrol diesel की डिमांड पिछले साल से कम है, लेकिन उसके बाद भी जो डिमांड है उस पर सरकार को रेवेन्यू आ रहा है। और चूँकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें नहीं बढ़ रही हैं, इसलिए सरकार का मुनाफा बेहतर है। अगर ये कीमतें बढ़ें तो भारत में कीमतें और ज्यादा बढ़ेंगी। इसका एक बिल्कुल दूसरा और उल्टा पहलू है जिस पर हम आगे विस्तार से चर्चा करेंगे कि बाजार में बॉन्ड की यील्ड्स कम है। इसे इस तरह से समझें कि सरकार को अभी सस्ती दर पर कर्ज मिल रहा है, औसतन छह फीसदी के आसपास की ब्याज दर पर सरकार को कर्ज मिल रहा है। और ये सबसे बड़ी राहत है कि इस समय जब सरकार का के खजाने में जगह जगह लाल बल्ब जल रहे हैं, जहाँ आप हाथ रखिए वहाँ पर कोई ना कोई लाल बल्ब जलता दिखाई देता है, तब सरकार को सस्ता कर्ज मिल पा रहा है बाजार में। और रिजर्व बैंक ने कोविड लॉकडाउन के बाद से अप्रैल से लेकर अभी तक लगातार सिर्फ एक चीज सुनिश्चित करने की कोशिश की है कि सरकार के कर्ज की लागत ना बढ़े, सरकार के कर्ज की कीमत छह फीसदी के आसपास रहे। और हम, हमने ये देखा है कि बाजार में बॉन्ड यील्ड्स यानी जिन, जिन दरों पर सरकार कर्ज लेती है सरकार के बॉन्ड्स की यील्ड, वो 2008 के स्तर के बिल्कुल आसपास है। जब 2008 की आठ के माह की मंदी आई थी और, और बाजार में लिक्विडिटी छोड़ी गई थी तो छह फीसदी के आसपास।
बिल्कुल, यानी कि तेल का सस्ता होना और बॉन्ड यील्ड का कम होना, यानी कि सरकार को कर्ज सस्ता मिलना। एक आम आदमी की हैसियत से भी देखें तो अगर किसी के परिवार में कोई बड़े संकट है और उस, उस समय बहुत सस्ता कर्ज मिल जाए तो निश्चित तौर पर उसके लिए राहत होगी। सरकार के नजरिए से भी या सरकार के आ, के विषय में अगर देखें तो भी ये ऐसी ही चीज है। सर, अब हम पहले तेल पर आते हैं। तेल की कीमतें अभी नीचे हैं। हमने देखा कि वो स्थिति भी देखी कुछ महीनों पहले जब जीरो डॉलर के आसपास डब्ल्यूटीआई क्रूड पहुँच गया था, एक अजीब सी स्थिति थी। उसके बाद हमने देखा नेगेटिव जोन में जाता और वहाँ से एक बार फिर रिकवरी आई और अब हम चालीस डॉलर के आसपास हैं। तेल की कीमतों का आउटलुक क्या है? क्या हम बहुत छोटे दायरे में चलते रहेंगे या फिर हम सत्तर अस्सी डॉलर के दिन वापस देखेंगे, या आपको लगता है कि नहीं अभी चालीस डॉलर के आसपास डब्ल्यूटीआई क्रूड ट्रेड कर रहा है और इसी के आसपास हम बने रहेंगे? आउटलुक क्या निकल के आ रहे हैं अभी तेल को लेकर?
शुभम, हमारे पास अभी दो ताजे आउटलुक आए हैं, एक ओपेक का आउटलुक आया है और एक बीपी का आउटलुक आया है, ब्रिटिश पेट्रोलियम का। और ब्रिटिश पेट्रोलियम के सर्वे को अंतर्राष्ट्रीय तेल बाजार में काफी, काफी भरोसेमंद, काफी क्रेडिबल माना जाता है और माना जाता है कि ब्रिटिश पेट्रोलियम तेल बाजार के बारे में और उसके भविष्य के बारे में सही भविष्यवाणी करती हैं। और दोनों ही आउटलुक शुभम आ, सरकार के लिए कम से कम राहत देने वाले हैं, उपभोक्ताओं के लिए नहीं। मैं फिर कह रहा हूं, सस्ता कच्चा तेल उपभोक्ता, भारतीय उपभोक्ताओं को कोई मदद नहीं कर रहा है, क्योंकि भारत की, भारतीय बाजार में कीमतें तो ऊपर हैं। पहली चीज तो ये कि आ, आ, दुनिया में तेल की मांग गिर रही है, तेल की खपत भी कम हो रही है। इसकी कई सारी अलग-अलग वजह हैं। इसमें एक वजह ताजा मंदी है, दूसरी वजह नॉन रिन्यूएबल एनर्जी या जो ऐसे संसाधन है जिनका इस्तेमाल करके आप जिनका बार-बार इस्तेमाल कर सकते हैं उनकी तरफ बढ़ता फोकस है। तीसरी तरफ आ, दुनिया के बाजार में ग्लट है, क्योंकि खाड़ी देशों का या जो जो का जो हाइड्रोकार्बन कार्बन आउटपुट है उसके साथ अमेरिका में जो फ्रैकिंग से आयल, आयल आता, आता है वो ऑयल भी बाजार में है, तो इसलिए बाजार में सप्लाई साइड से, से काफी का ग्लट है। और इसीलिए हमने आ, कोरोना लॉकडाउन के दौरान डब्ल्यूटीआई क्रूड में ऐतिहासिक गिरावट देखी और आ, हमने ब्रेंट क्रूड जिसको भारत खरीदता है, ब्रेंट का, ब्रेंट का जो मिक्स है जिसको भारत खरीदता है, वो भी हमने 20-25 डॉलर पर बैरल के आसपास देखा है। बीपी का आउटलुक इस मामले में सबसे महत्वपूर्ण है। बीपी के आउटलुक ने, आउटलुक के बाद दुनिया के तेल बाजारों में इस बात पर चर्चा शुरू हो गई है कि क्या तेल का या, या तेल में तेजी का भविष्य अब समाप्त हो चुका है, क्योंकि बीपी का यह मानना है कि अगले 10 सालों में भारत में दुनिया में तेल की डिमांड घटकर आधी रह जाएगी और इसके उसने बहुत सारे कारण बताए हैं। इस समय करीब 100 billion million per barrel per day की, आ, की डिमांड है। बीपी का आंकड़ा मेरे पास है, वो बताता है कि शायद 2050 तक ये गिरकर 55 से और 30 million million barrel per day के आसपास आ जाएगी। और ये गिरावट इस 10 साल से शुरू होगी और अगले 10 सालों में बढ़ती चली जाएगी। बीपी का मानना यह है कि इसकी कई सारी वजह हैं। इसकी एक बड़ी वजह यह भी होगी कि क्लाइमेट चेंज के कारण सरकारें ऐसे ऊर्जा संसाधनों पर विकसित करने पर निवेश करेंगी जिनमें हाइड्रोकार्बन का की खपत कम की जा सके। दूसरी चीज़, मंदी के कारण और लॉकडाउन के बाद लोगों की यात्राएँ और कम हो जाएँगी। जो बड़े बायर हैं तेल के, एविएशन और मैरीन, इनकी खपत में गिरावट आएगी और लोग आमतौर पर भी भी हाइड्रोकार्बन उत्पादों की खपत कम करेंगे और इलेक्ट्रिक चालित वाहनों की तरफ़ जाएँगे। यानी कि जो मीडियम टर्म का आउटलुक बीपी दे रहा है, वो ये मान रहा है कि अब 100 मिलियन डॉलर पर बैरल हमारा पीक आ चुका है। है। यहाँ से मांग में कोई 100 100 100 120 मिलियन बैरल पर डे 130 मिलियन बैरल पर डे की की बढ़ोतरी नहीं होनी है। तो ये बात स्पष्ट है कि अगर बहुत तेज़ी से मांग टूटती नहीं है तो भी कच्चे तेल की और हाइड्रोकार्बन की और इसके साथ नेचुरल गैस और कोयले की भी मांग को लोग शामिल करते हैं, पर बीपी का आउटलुक तेल पर है। इन तीनों प्रमुख एनर्जी स्रोतों की मांग आने वाले समय में बढ़ने वाली नहीं है, है। और इसका संकेत बाज़ार में हमें दिखता है कि इस समय आ, आ, तेल की कीमत 40 डॉलर पर बैरल के आसपास है ब्रेंट की, जहाँ से भारत खरीदता है। और कोई ऐसा आउटलुक नहीं मिल रहा है अगले तीन साल या चार साल का जो ये बता रहा हो कि 60 डॉलर, 70 डॉलर डॉलर 80 डॉलर के आसपास जाएगा, अनलेस एंड अनटिल कोई बहुत बड़ी क्राइसिस ना हो जाए, मिडिल ईस्ट रीजन में कोई कंफ्लिक्ट हो जाए, कोई किसी तरीके की दुनिया में, में दूसरी चुनौतियाँ आ जाएँ जिसके कारण वही समस्या आए जहाँ कच्चे तेल का उत्पादन होता है, तो भले ही कीमतें ऊपर जाएँ, लेकिन ये आउटलुक किसी भी तरीके से तेल की कीमतों के बढ़ के बढ़ने वाला नहीं है। और यही ये सबसे बड़ी राहत की बात है इस समय सरकार के लिए।
सरकार के लिए, बिल्कुल। आज जब हम और आप ये वीडियो कर रहे हैं biz tak पे, जब सारे दर्शक देख रहे हैं, तब 21 सितंबर को ही वायदा बाज़ार में क्रूड का कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो रहा है और आज वो डेढ़ फ़ीसदी से ज़्यादा की गिरावट के साथ करीब उनतीस सौ चालीस डॉलर, यानी कि कच्चे तेल की कीमतें भारत के बाज़ार में तीन हज़ार डॉलर के, तीन हज़ार रुपए के नीचे काम कर रही हैं, कारोबार कर रही हैं। अगला सवाल सर मेरा है बॉन्ड से लेकर। अगर हम देखें तो
एक चीज़ इसमें हम एक, एक चीज़ इसमें हम जोड़ दें कि सरकार को लाभ कैसे हो रहा है, ये भी हमारे लिए समझना ज़रूरी है, है कि अगर कच्चे तेल की कीमतें शुभम 40 डॉलर पर बैरल के आसपास रहती हैं और सरकार आने वाले समय में टैक्स में कोई कमी नहीं करती, जो कि वो नहीं करे, करेगी इस मंदी की परिस्थिति में जबकि रेवेन्यूज टूटे हुए हैं, तो सरकार को हर साल मिलने वाला जो अतिरिक्त रेवेन्यू है वो दो से ढाई लाख करोड़ रुपए का अतिरिक्त रेवेन्यू petrol diesel से मिलता जाएगा।
जी।
और जैसा कि हमने देखा है कि petrol diesel की डिमांड शुरुआत के तीन चार महीनों में जब लॉकडाउन था और सारी चीज़ें बंद थी, उससे तो वो गिरी थी। अभी भी हम उस प्री कोविड लेवल पर नहीं पहुँचे, लेकिन धीमे धीरे अर्थव्यवस्थाएँ खुलना शुरू होंगी, ट्रैवल शुरू होंगे।
तो उसकी मांग बढ़ना शुरू होगी और जितनी मांग और खपत धीमे धीमे बढ़ेगी उससे ग्रोथ आएगी कि नहीं, लेकिन वो जितनी खपत बढ़ेगी सरकार का रेवेन्यू कलेक्शन उतना बढ़ता चला जाएगा। तो जो काम हमने लॉकडाउन के बीच में देखा था कि सरकार ने कच्चे तेल की कीमतों में कमी का फ़ायदा उठाने के लिए उपभोक्ताओं की कीमत के उपभोक्ताओं के लिए टैक्स बढ़ा दिया था, वो लाभ लंबे समय तक बना रहने वाला है। उपभोक्ताओं के नज़रिए से अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि जब दुनिया के बाज़ार में कच्चा तेल सस्ता है तो हमें भी petrol diesel सस्ते ही मिलने चाहिए, लेकिन ऐसा हो, ऐसा होगा नहीं, क्योंकि सरकार इस सस्ते कच्चे तेल का लाभ उठाकर कम से कम इस संकट के समय, जबकि उसका खजाना बुरी तरह टूटा हुआ है, सारे रेवेन्यूज टूटे हुए हैं, तो इस स्रोत से वो अधिक से अधिक संसाधन जुटाने की कोशिश करे।
कोशिश करेगी। हाँ, मेरा अगला सवाल सर बॉन्ड पर था। एक तो बॉन्ड का आउटलुक आने वाले दिनों में कैसा रहेगा, जैसा आपने क्रूड का बताया, उसके साथ साथ एक सवाल मैं पूछना चाहता था कि जो चीजें बॉन्ड के मार्केट को प्रभावित करती हैं, चाहे आप फिजिकल डेफिसिट देख लीजिए, पहाड़ की तरह बड़ा हो गया है, चार महीने में हम अपना पूरा साल भर का फिजिकल डेफिसिट कर चुके हैं। अगर आप टैक्स कलेक्शन देख लीजिए, आप इन्फ्लेशन देख लीजिए, हर मोर्चे पर अगर बॉन्ड की यील्ड को प्रभावित करने वाले कारक देखें तो हर मोर्चे पर एक नकारात्मक स्थिति बनी हुई है। उसके बाद ये ऐसी क्या वजह है कि सरकार को अभी भी साढ़े पांच, पौने छह, सवा पांच इस रेट पर कर्ज मिल रहा है, बॉन्ड की यील्ड इतनी नीची बनी हुई?
इसकी का, इसका कारण है रिजर्व बैंक। रिजर्व बैंक ने 2019 में अभी तक सरकार ने जितनी बारोइंग की उसका 70 फ़ीसदी हिस्सा खुद पचाया है। यानी रिजर्व बैंक ने बाजार में इतनी पूंजी छोड़ने की कोशिश की है कि सरकारों को किसी भी तरीके से कर्ज लेने में मुश्किल ना हो। आमतौर पर बॉन्ड की यील्ड सरकार की वित्तीय सेहत से प्रभावित होती हैं। अगर उनका उनका घाटा ज्यादा है, इसका अर्थ है कि वो ज्यादा कर्ज लेंगे और अगर ज्यादा कर्ज लेंगे तो बाजार में इसमें पूंजी की कमी होगी और पूंजी की कमी होगी तो ब्याज दरें बढ़ेंगी। एक सामान्य सर्किल है जिस जिस साइकिल में में बॉन्ड यील्ड्स प्रभावित होती हैं और जब बाजार में पूंजी की सप्लाई बढ़ेगी तो उससे महँगाई बढ़ेगी और एक दूसरा साइकिल शुरू हो जाता है जिसका असर फिर बॉन्ड यील्ड्स पर पड़ना शुरू होता है। तो ये इसमें से जो पहला वाला साइकिल है, दूसरे साइकिल पे हम आगे बात करेंगे महँगाई वाले से, जो पहला साइकिल है जहाँ की सरकार का खजाना टूटा है, उसे बहुत ज्यादा कर्ज लेने की जरूरत है, उसका राजकोषीय घाटा चार साल चार महीने में ही पूरे साल का राजकोषीय घाटा हो गया है। उसके बाद भी अगर हम भारत में सरकार को मिलने वाले कर्ज की दर छह फीसदी के आसपास देख रहे हैं तो उसकी सिर्फ यही वजह है कि रिजर्व बैंक ने अप्रैल से लेकर मार्च से अप्रैल से लेकर अभी सितंबर तक सारा का सारा सरकारी कर्ज, सरकारी बॉन्ड बॉन्ड्स को खरीदने के लिए इतनी पूंजी बाजार में इतना पैसा छोड़ रखा है और वो पैसा स्वाभाविक रूप से दिया गया था बैंकों को कर्ज देने के लिए, लेकिन अर्थव्यवस्था में कोई कर्ज लेने वाला नहीं, सरकार सबसे ज्यादा कर्ज ले रही है। सत्तर फीसदी सत्तर फीसदी आरबीआई का जो आरबीआई ने जो बारोइंग डिमांड थी ओपन मार्केट में, वो आरबीआई ने पचाई है, आरबीआई ने एब्जॉर्ब की है और उसका नतीजा है कि बाजार में बॉन्ड की सप्लाई अच्छी है, पैसे की कमी नहीं है और तब हम ऐसी ऐसी विकट और विपरीत परिस्थितियों में भी।
भारत में बॉन्ड यील्ड्स को या सरकार को मिलने वाले कर्ज की दर छह फ़ीसदी पर देख रहे हैं। लेकिन इसमें एक चीज़ ध्यान रखने वाला, वाली बात ज़रूरी है कि ये ये कर्ज की दर सबके लिए एक जैसी नहीं है। इसके कुछ और परतें और पहलू हैं। ये केंद्र सरकार के दस साल के बॉन्ड पर छह फ़ीसदी की ब्याज दर दर है। पर ये ज़रूरी नहीं कि उत्तर प्रदेश को, बिहार को को या केरल को या कर्नाटक को या आंध्र प्रदेश को या तमिलनाडु को भी इसी दर पर कर्ज मिल रहा हो।
बिल्कुल।
उनकी कर्ज के, उनकी कर्ज की दरें महँगी हैं। उनके खजानों की स्थिति ज़्यादा खराब है। तो केंद्र सरकार के खजानों की स्थिति के मामले में तो बाज़ार समझौता करता है क्योंकि वो सॉवरेन गारंटी के साथ आते हैं और सरकार ही ही क्योंकि पूरी नीतियों का केंद्र है, पर राज्य सरकारों के मामले में बैंक समझौता नहीं करते। वे उनकी रेटिंग करते हैं और उस साख के आधार पर। तो इसलिए अगर आप राज्यों को मिलने वाले कर्ज की दर देखें, ब्याज की दर देखें और केंद्र के, के ब्याज की दर देखें तो इसमें बड़ा फ़र्क है। और तीसरी महत्वपूर्ण बात और अंतिम बात कि ये सब कुछ है तो कर्ज ही। कभी ना कभी तो चुकाना पड़ेगा ही पड़ेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो जो लोग भविष्य देखते हैं, जो जो लोग, जो जैसे मॉर्गन स्टैनली है, जैसे मूडीज है, जैसे स्टैंडर्ड पुअर है, जैसे नोमुरा है, जो भारतीय अर्थव्यवस्था के के प्रमुख घटनाक्रमों के आधार पर भविष्य की गणना करते हैं, वो आज से अंदाज लगा रहे हैं कि कोविड लॉकडाउन और ये मंदी अगर एक साल या डेढ़ साल चल गई तो भारत में सरकारों के कर्ज की परिस्थिति क्या बनेगी और बाद में उसका क्या असर होगा, इसका आकलन भी किया जा रहा है। पर तात्कालिक तौर पर अभी फ़िलहाल सस्ता कर्ज उपभोक्ताओं को नहीं मिल रहा है, सरकार को मिल रहा है और उसके ज़रिए सरकार अपने बहुत सारे नुकसान पूरे करने की कोशिश करके कम से कम जो जो ज़रूरी खर्चे हैं उन्हें पूरा कर पा रही है।
सर, आखिरी टिप्पणी, इन दोनों ही स्थिति, या आपको क्या लगता है कि ये दोनों ही स्थितियाँ कब तक बनी रही तो सरकार के लिए सहायक होंगी, और ऐसा क्या घट सकता है आने वाले दिनों में अगर आपको लगता है, चाहे उसमें मैं सीमा का तनाव कहूँ, चाहे मैं उसमें बाजार में तेज गिरावट कहूँ, बाजार से पूंजी का निकलना कहूँ, या कौन से ऐसे कारक आपको ऐसे लगते हैं जो इस संकट में जो राहत है इसको भी छीन सकते हैं?
देखिए, महँगा सबसे महत्वपूर्ण चैलेंज जो बॉन्ड के साथ जुड़ा हुआ वो महँगाई का है। जैसे ही खुदरा महँगाई का आंकड़ा दो हफ़्ते पहले आया, बॉन्ड यील्ड्स में हमने हमने परिवर्तन देखा देखा, हमने देखा कि बॉन्ड यील्ड्स बढ़ना शुरू हुई 6.15 तक पहुँच गई और वैसे ही रिज़र्व बैंक ने अपने ऑपरेशन ट्विस्ट का ऐलान कर दिया कि वो बड़े पैमाने पर ओपन मार्केट में जाएगा और फिर बॉन्ड्स खरीदेगा और पूंजी छोड़ेगा और बॉन्ड यील्ड्स स्टेबल होकर वापस वहीं आ गई, जो कि सरकार और रिज़र्व बैंक के लिए एक कंफर्टेबल या आराम का स्तर है।
बिल्कुल।
तो महँगाई सबसे बड़ी खलनायक है। है। अगर आने वाले समय में ऐसी गतिविधियों के कारण कच्चे तेल की कीमत भारत में ईंधन की कीमतों की वजह से सप्लाई साइड चैलेंजेस के कारण यदि महँगाई की दर बढ़ती है तो रिज़र्व बैंक के लिए दुविधा हो जाएगी, जिस पर हम लोगों ने अपने पिछले कार्यक्रम में चर्चा भी की थी। रिज़र्व बैंक की चर्चा के लिए अब ये ये दुविधा हो जाएगी कि अगर महँगाई की दर बढ़ना शुरू होगी तो उसका असर बॉन्ड की कीमत पर पड़ता है, क्योंकि जैसे जैसे महँगाई बढ़ती जाती है बॉन्ड पर आपका रिटर्न कम होता जाता है, आपको नुकसान होता होता जाता है।
चर्चा की, बिल्कुल। कम हो जाता
तो रिजर्व बैंक के लिए अब ये चुनौती है कि अगर वो महँगाई रोक पाता है, सरकार महँगाई रोक पाती है तो ये सस्ता कर्ज थोड़े लंबे समय तक चलता रह सकता है। हालाँकि इसके अपने नुकसान है जो एक साल बाद, डेढ़ साल बाद भारतीय अर्थव्यवस्था को अलग अलग तरीके से से चुकाने पड़ेंगे, क्योंकि कर्ज कहीं भी हो बाद में चुकाना पड़ता है। दूसरी जो महत्वपूर्ण चीज बात है वो कच्चे तेल को लेकर। तेल की कीमतों को लेकर अभी कोई भी आउटलुक ऐसा नहीं है जो नकारात्मक दिखाई दे रहा हो। सिर्फ इस ये एक ही कैविएट आप ले सकते हैं, एक ही अप्रत्याशित अनसर्टेन घटनाक्रम ले सकते हैं कि कोई जियोपॉलिटिकल तनाव शुरू हो जाए, कोई कोई किसी तरीके का संघर्ष शुरू हो जाए, कुछ ऐसी चीजें हो जाएं जो कि कच्चे तेल के का जो प्रमुख बाजार है मध्य पूर्व का, का वहां कोई बड़ा घटनाक्रम हो जाए, तब हम भले ही कीमतों में बढ़ोतरी देखें। लेकिन अगर डिमांड एंड सप्लाई के, के हिसाब से, फ्यूचर की डिमांड के हिसाब से, एग्जिस्टिंग सप्लाई के हिसाब से, कैपेसिटीज के हिसाब से, वो सारे पैमाने अगर आप एक, एक मेज पर बिछाएं तो सरकार टैक्स में अगर कमी ना करे और तेल की कीमतें यही रहें तो ये कम से कम अगले एक या दो साल तक, तीन साल तक, और बीपी की माने तो शायद अब सदा के लिए के लिए हमें लंबे समय के लिए 2030, 50 50 तक के समय तक तेल की कीमतों में कोई बहुत बड़ी बढ़ोतरी होने की संभावना नहीं है सामान्य सामान्य परिस्थितियों में।
हमें।
मैं ये आउटलुक अभी फिलहाल हमें मिल रहा है।
चलिए, तो फील गुड के लिए फिलहाल ये अच्छा है, आपकी हमारी जेब पर जिंदगी पर असर पड़े ना पड़े, लेकिन फील गुड के लिए सरकार के लिए अच्छा है कि तमाम विकट विपरीत परिस्थितियों में जब अर्थव्यवस्था, जॉब, बाजार, हर तरफ नकारात्मक खबरें हैं, औद्योगिक उत्पादन से लेकर बाजार तक, तब सस्ता तेल और सस्ता कर्ज कम से कम सरकार को राहत दे रहा है। और शायद यही वो दो चीजें हैं जिससे विदेशी निवेशकों का या शेयर बाजार में निवेश करने वालों का भरोसा भी अभी तक भारत के बाजारों पर बना हुआ है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। कल चर्चा फिर किसी ऐसे ही गंभीर मुद्दे पर जिसमें हम बारीकियों से समझने की कोशिश करेंगे कि आप पर और हम पर उसका क्या असर पड़ेगा। तब तक के लिए शुक्रिया।